अप्रेल से ही जो UIT की कुछ प्राइम ग्लांज हैं जिस पे काफी एंक्रोच्मेंट हो रहे थे उस पे एंक्रोच्मेंट रिमूवल ड्राइव चल रहे थी हमने अप्रेल पांच को भी लोग सुछना जारी करी थी काफी लोगों से समझाईश भी करी पिछले हटे से भी समझ करी थी यहां पे कोई पानिता कैश्मेंट एरिया था तो वह इस प्रकार के लैंड्स थे कि हमने लोगों से भी समझाईश करी कि आप अगर यहां बैठेंगे भी तो कल को आपको यह लैंड अलॉट करने भी वाइटी को बहुत दिक्कत आएगी तो उनसे समझाईश करने के प्राइस किये थे पर वो सफल रही इसले कल इंक्रोच्मेन्ट है और वो इनक्रोच्मैंट ऐसे ते जो पिछले 10 दिनों में ही क्ले गए थे तो काफी कच्छे प्रकार के थे तीन शेट वगिरा प्रकार के थे तो उनको हटाया महां पे जो पाक विस्तापिद समाज ता जो काफी विरोध भी हुआ और आज हुमने बहुत अच्छी उनसे सक्सेस्फुल और पॉजिटिव वार्था करें उनकी दिमांस भी सुनी उनकी मुखे डिमांड यही थी कि उनको बैठ भी कि कोई जगर दी जाए तो उसके लिए UIT जैसल में तवारा अगले एक हफ़ते में ही स जिनित करीच जाए थी जो जितने भी परिवार है उतके लिए लैंड सफिशिंट भी हो और वो कोई लैंड ऐसा भी ना हो कि उसमें कोई वाटर कैच्मेंट एरिया आ रहा हो या कोई अन्य अलोट्मेंट पहले ही किया जा चुका हो जिसमें जो यहां के लोकल्स हैं अमर सा कभी हो गई जितने भी पाक विस्तापित हमारे यहां रिफ्यूजीजें उनसे और वो मान भी गए क्योंकि उनकी प्रमुखबार है